आज बनाते हैं राजमा, राजमा को मैंने राद को भीगो के सुबह गरब मसालों के साथ बॉइल कर लिया है, एक ग्रीन चीली और बारिक प्याज कट किया है, वेट लोस पे हैं तो गी यूज कर सकते हैं, गी या कोकोनेट ओल यूज करती हूं मैं दिनों, थोड़ी सी राई और जीरा, प्याज जाल देंगे, प्याज को अच्छी से बूलना है, साथे साथ अद्रक, खरी मिट्ची और लसुन का पेश डालेंगे, टामाटर को मैं इस ग्रेंडर में प्योरी बनाएंगे, पहले हल्दे डालेंगे थोड़ी, अच्छी से चोड़ा लेंगे, लाल में और इसमें जाएगा अपना टामाटर प्योरी, अब इसे ढख देके, अच्छी से पकाना है, पानी मसालो का सूख गया है सारा, अच्छी से भून गया है, थोड़ा गर्म असला एट करेंगे, धन्या पॉड़ा, यहाँ पे धन्या कट करके, राजम में मिक्स करतेंगे, थोड़ा पानी अगर एट करेंगे, गर्म पानी हलका एट कर रही हूँ, नमक डाल के पकने देंगे, थोड़ा राजम में नमक था उसके हिसाब से ढ़ना, आपके हिसाब से देखिए अब कितना पाने लगता है, मैंने ब्राउन राइस बनाए हैं साथ में, वाइट राइस तो ब्राउन राइस और राजम, जीरा राइस भी नहीं, आप देखिए, वेट लोज के साब से कितना कम तेल की यूज करना है, बना ही नहीं, थैंक्यू, हर्यों फ्रेंड्स